Hello book buddies, I hope all of you are doing great. देखिए दोस्तों, ऑलमोस्ट हर शख्स की एक इनबिल्ट ख्वाहिश होती है कि उसकी एक दिलचस्प Personality हो, लोग उसके साथ बैठना चाहें, बात करना चाहें और दोस्ती करना चाहें। अक्सर लोग बाय नेचर बहुत interesting होते हैं और लाइवली Personality के मालिक होते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी Personality में जान नहीं और आपकी प्रेजेंस इतनी interesting नहीं है, तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि Book Buddy है ना। आज की वीडियो में मैं आपको 10 ऐसी बातें बताऊंगा, 10 ऐसे स्टेप्स बताऊंगा जिनको फॉलो करके ना सिर्फ आप अपनी Personality में चार चांद लगा पाएंगे, बल्कि अपनी शख्सियत के उन पहलुओं को डिस्कवर करेंगे जिनका आपको मालूम ही नहीं था। सो मेरे साथ बने रहिए और Channel को Subscribe करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Let's be back. So book buddies, अपनी Personality को interesting बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप जो आपने लेना है वो ये कि अपना सारा डर, खौफ, इनहिबिशंस और society के नॉर्म्स को इग्नोर करना है। अपने आप को अनटैंगल और अनप्लग करना है। अपनी शख्सियत का जो ढीलापन है, जिसको अंग्रेजी में प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हैं, इसको खत्म करना है। निकल जाएं नए रास्तों पर जिनका आपको पता ना हो। एक्सप्लोर करें, अपने आप को एक्सपोज करें, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें, चाहे आपको जितनी भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। चीजों को क्वेश्चन करें, see which facts are opinions and which opinions are facts. आहिस्ता आहिस्ता आपकी जहन की गिरहें खुलना शुरू हो जाएंगी और आपकी सोच का जाविया मजीद बेहतर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों स्टेप नंबर 2 की जानिब, जो कि है शेयर what you discover. दूसरे स्टेप में जिंदगी में जो जो चीजें आप दरियाफ्त यानी डिस्कवर करते जा रहे हैं, उन्हें लोगों के साथ भी शेयर करते जाएं। बी जेनरस। आपको जिंदगी का मजा आना शुरू हो जाएगा and you will start feeling great. ठीक उसी तरह जिस तरह मुझे मजा आता है आप सब लोगों से अपनी नॉलेज और एक्सपीरियंस शेयर करके। जो चीजें आपको ऑब्वियस लगती हैं वो शायद कुछ लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सबक हो, जिससे उनकी जिंदगी ही बदल जाए। An idea shared is not diminished, it's multiplied. वो कहते हैं ना कि इल्म वो खजाना है जो शेयर करने से बढ़ता है। This is so true. अपने जानने वालों का दायरा बढ़ाएं, expand the group. जिंदगी में आपको हर तरह के लोग मिलेंगे, उन सबसे कुछ ना कुछ सीखते चले जाएं। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्टेप नंबर 3 की तरफ, do something anything. आपने कभी भी फारिग और सेटिस्फाइड होकर नहीं बैठना। हर वक्त किसी ना किसी आइडियल को चेज करें और हरकत में रहें। रिमेंबर दोस्तों, मैं हमेशा आप लोगों से एक बात कहता हूं कि जिंदगी में किसी भी शख्स से कोई कारहाए खास यानी कि कोई बड़ा और इंपॉर्टेंट काम सर अंजाम नहीं हो सकता जब तक वो बेचैनी के आलम में ना रहे, उसकी एग्जिस्टेंस के पीछे कोई स्ट्रगल ना हो।
आपका जिस चीज में दिल हो उसको प्रैक्टिकली जरूर करें। जिंदगी के सर्कमस्टेंसेस शायद आपके कंट्रोल में ना हो, पर आपने घबराना नहीं है। आगे बढ़ते रहें और कोशिश करें कि जो काम आपको पसंद हो वो जरूर करें, ताकि लाइफ में कोई रिग्रेट ना हो। नेक्स्ट है दोस्तों step number 4, embrace your weirdness. हर शख्स की Personality में कुछ यूनिक बातें होती हैं। यही ट्रेट्स एक शख्स को दूसरे से अलग करती हैं। इन यूनिक ट्रेट्स को एम्ब्रेस करें, एक्सेप्ट करें, चाहे वो जितनी ही उल्टी सीधी हो। चाइनीज राइस के ऊपर पाए का शोरबा खाने का दिल कर रहा है तो जरूर करें। पिज्जा को छुरी कांटे के बजाय हाथ में पकड़कर खाने का दिल है तो जरूर करें। आपकी पूरी फैमिली डॉक्टर्स की है, लेकिन आपको एक्टिंग का शौक है तो उसको अपना प्रोफेशन जरूर बनाएं। अगर कोई आपसे अलग है या आप उनसे अलग हैं तो इन बातों को अप्रिशिएट करें। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन से ही तो गुफ्तगू का मजा है। यहां पे मुझे एक कमाल शेर याद आ रहा है और वो ये कि चमन में इख्तलात रंगो बू से बात बनती है। इख्तलात मतलब मिक्सचर, ब्लेंड, और चमन मतलब गार्डन। चमन में इख्तलात रंगो बू से बात बनती है, हम ही हम हैं तो क्या हम हैं, तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो। नेक्स्ट है दोस्तों step number 5, have a cause. आपके पैशन के पीछे कोई ना कोई पर्पस, कोई ना कोई कॉज जरूर होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो आपकी जर्नी मीनिंगफुल हो जाएगी और लोग आपको पसंद भी करेंगे। खोज लगाएं कि वो क्या चीजें हैं जो आपके दिल के करीब हैं, जिनको देख के आपको रोना आता है, वो बातें which leave you speechless and stop you in your path. इन सब बातों को अपने एक्ट्स के जरिए अडॉप्ट करें। अपने आप से पूछें कि क्या ये आपकी बेस्ट एफर्ट है, अगर है तो ठीक, और अगर नहीं तो keep on working to make yourself better. Next है दोस्तों step number 6, minimize the swagger. अपनी ईगो और अपनी एरोगेंस को कंट्रोल में रखें। लोग मगरूर लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं करते, लिहाजा इसको हर कीमत पे अवॉइड करें। कायनात इतनी बड़ी और वसी है कि एक शख्स की उसमें बाल बराबर भी अहमियत नहीं। इस बात को हमेशा अपने जहन में रखें और फोकस उन चीजों पे करें जिनका आपको नहीं पता। ऑलवेज रिमेन अ स्टूडेंट, चाहे आपको जितनी भी मालूमात हो। लाइफ लॉन्ग लर्निंग का एटीट्यूड पैदा करें। अलग-अलग बातों को सीखें, अलग-अलग डिसिप्लिन्स को समझें। यू नेवर नो आपको कब किस स्किल की जरूरत पड़ जाए। इल्म हासिल करने के रास्ते में मिस्टेक्स होती हैं तो होने दें। After all you are a human. People like individuals who are real. अगला स्टेप है जनाबे आली step number 7, give it a shot. Action cures fear. जिंदगी में हाथ के ऊपर हाथ धर के बैठे रहेंगे तो रिजल्ट विल बी जीरो। कामयाबी हासिल करने के लिए तावीज और अंगूठियों की नहीं बल्कि एफर्ट्स की जरूरत पड़ती है, जान तोड़ मेहनत की। कंफर्ट जोन में रहेंगे तो कभी ग्रो नहीं करेंगे और लोग कभी आपकी Personality से इंप्रेस नहीं होंगे। बड़े ख्वाब देखें और उनको चेज भी करें। बड़ी सोच रखने में और बड़े गोल्स होने में कोई शर्म नहीं। Whatever you can conceive you can achieve.
नेक्स्ट है दोस्तों step number eight, hop off the bandwagon. जो काम सारे कर रहे हैं और वो काम आप भी कर रहे हैं, then your direction is wrong. भीड़ चाल का हिस्सा ना बने, अपना रास्ता खुद क्रिएट करें जिस पे लोग आपको फॉलो कर सकें। आपको ज्यादातर लोग ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे कि भाई यहां काम तो ऐसे ही होता है हमेशा से। Don't listen to them. जो होता आ रहा है जरूरी नहीं कि वो सही है। You can always question things and develop something new. जो चीजें धुंधली और अनक्लियर होती हैं अक्सर उन्हीं के अंदर खजाना छुपा होता है। Keep on investigating and be curious. Second last step है दोस्तों, ग्रो अ पेयर। जितना आपका डर कम होगा उतनी ही आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर होगी। अपनी personality में हौसला और बहादुरी पैदा करें। अगर आपको लगता है कि आपकी सोच अलग है तो उसको लोगों तक जरूर पहुंचाएं। You will be surprised to see कि आपको कितने लोग ज्वाइन करने लगेंगे। एक बात याद रखें जो मैं आपको हमेशा कहता हूं, और वो ये कि एक आसान जिंदगी एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी है। जिंदगी में कंफर्ट और सेफ्टी दलदल की तरह होती है। आहिस्ता आहिस्ता ये आपको अपने अंदर फंसा लेती है and you have no way out. Never be comfortable. हर वक्त जद्दोजहद में रहें एंड बी स्टबर्न। अपनी जिद का पॉजिटिव इस्तेमाल करें, अपनी बाउंड्रीज खुद सेट करें, रिजेक्ट होएं, मेस क्रिएट करें, इवेंचुअली ये सब आपकी फेवर में जाएगा। और दोस्तों आखिरी स्टेप है step number 10, ignore the scolds. दोस्तों याद रखें जिंदगी में तीन दायरे होते हैं, एक है could have, एक है वुड have और एक है should have. और इन तीनों दायरों के इंटरसेक्शन पे होता है डिडंट do anything, यानी कि कुछ भी नहीं कर सका। लोग हमेशा आपको आगे बढ़ने से रोकेंगे, लेकिन आपने रुकना नहीं है। रोकने वाले ना खुद कुछ अचीव करते हैं और ना आपको करने देते हैं। ऐसे लोगों को अवॉइड करें और अपनी जिंदगी से उठाकर बाहर फेंक दें। एक चीज जो आप इन लोगों से सीख सकते हैं वो ये कि आपने वो कोई काम नहीं करना जो ये लोग करते हैं और हर वो काम करना है जो ये लोग नहीं करते। अपने टैलेंट्स पर भरोसा रखें और जो मन में आए उसे कर गुजरें। सो दोस्तों ये थे वो 10 स्टेप्स जो आपकी personality को, आपकी शख्सियत को interesting बना सकते हैं, और ये मैंने एक्सट्रैक्ट किए थे इस किताब HOW TO BE INTERESTING से। ये किताब आप 20% डिस्काउंट पर हासिल कर सकते हैं libertybooks.com पे by using the coupon code BOOKBUDDY। अगर Book Buddies आप मेरा ओपिनियन जानना चाहें तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात जो आपकी personality को बहुत ज्यादा interesting बना सकती है वो है आपकी गो गेटर अप्रोच। अगर आप ढीलापन रखेंगे, प्रोक्रेस्टिनेट करेंगे तो लोग कभी भी आपकी personality से अट्रैक्ट नहीं होंगे। हमेशा अग्रेसिव रहें, चीजों को परसू करें, एग्जीक्यूट करें, एनर्जेटिक रहें, आप खुद लोगों को अट्रैक्ट करना शुरू कर देंगे। मुझे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। Until next time, let's read, learn, progress and self actualize. Goodbye.